अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सुलेमान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel soft technology tools। तो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम अपना सिक्स प्लस का जो है वो सिम बाईपास करेंगे और वो किस तरीके से होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले जो है हम अपनी डिवाइस को करेंगे जेल ब्रेक। जेल ब्रेक करने के बाद हम अपनी डिवाइस को करेंगे अपने सिस्टम के साथ अटैच और अनलॉक टूल को कर लेंगे ओपन। तो आए शुरू करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि मेरा अनलॉक टूल जो है वो ओपन हो चुका है। तो डिवाइस जो है हम उसको कर लेते हैं जेल ब्रेक। जेल ब्रेक के बाद आपने सबसे पहले बैकअप पासकोड करना है एप्पल के ऊपर जाने के बाद पासकोड के अंदर। तो ये हमारा बैकअप पासकोड डन हो चुका है। तो उसके बाद जो है यहाँ से अगर हम क्लिक करते हैं, टोकन रीड करने की कोशिश करते हैं, अगर टोकन रीड हो जाता है तो हमारा आईक्लाउड वैसे ही रिमूव हो जाएगा हमारी डिवाइस में से। लेकिन ये देखें ये नहीं हो रहा। तो अभी हमने जो इसका बैकअप लिया है पासकोड वो डन हो चुका है। उसके बाद हम कर देंगे डिवाइस को इरेज आल। इरेज आल होने के बाद हमारी डिवाइस जो है वो हो जाएगी ऑन। तो डिवाइस को इरेज आल करेंगे, ये हमारी डिवाइस जो है वो हो रही है ऑन। तो यहाँ से वीडियो को मैं थोड़ा सा कर देता हूँ फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ वीडियो को। तो ये डन हो चुका है। उसके बाद जो है हम ये कनेक्ट करते हैं अपनी डिवाइस को। ये आप देख सकते हैं कनेक्टेड होने के बाद एक्टिवेट now पे हम क्लिक करते हैं। तो ये हमसे जो है हमारा आईक्लाउड जो है वो उसकी रिक्वायरमेंट करेगा कि आप पहले उसको ऑन करें, उसके बाद जो है लगाएंगे तो ये ऑन होगा, वरना हमें दूसरा बाईपास करना पड़ेगा जिसमें सिम नहीं चलेगी। लेकिन हमने सबसे पहले बैकअप ले लिया हुआ है, तो बैकअप को अब जो है हम करेंगे रिस्टोर। तो जेल का ब्रेक कर लेते हैं दोबारा से। जेल ब्रेक करने के बाद जो है हम आते हैं एप्पल के ऊपर। एप्पल के ऊपर आने के बाद जो है आफ्टर जेल ब्रेक हम इसको जो है वो करेंगे रिस्टोर अपनी डिवाइस का जो है। तो वो रिस्टोर करने के लिए पहले जेल ब्रेक होना ज़रूरी है। तो मैं पहले जेल ब्रेक कर लूँ अपनी डिवाइस को। तो डिवाइस मेरी जो है वो जेल ब्रेक हो चुकी है। उसके बाद जो है अभी देखते हैं हम इसको रिस्टोर करके। तो ये देखें ये अभी जेल ब्रेक नहीं हुई। मैं फिर से ट्राई करता हूँ। मेरी डिवाइस का वो देखें वो फेल कर रहा है, तो इसका मतलब ये जेल ब्रेक नहीं हुई। मैं फिर से अपनी डिवाइस को जो है वो एक दफ़ा करता हूँ जेल ब्रेक। तो जेल ब्रेक के बाद जो है हम फिर से इसका जो है वो रिस्टोर करते हैं। रिस्टोर करने के बाद जो है तो देखते हैं अभी होता है कि नहीं।
नहीं, अभी भी ये सेम एरर दे रहा है। तो फिर से हम अपनी डिवाइस को जो है वो जेल ब्रेक करते हैं। मोस्टली हमारी डिवाइस जो है वो जेल ब्रेक नहीं होती ऑल डन होने के बाद भी। तो अभी जो है लगा के देखते हैं क्या करता है। ये देखिए ये डन हो चुका है। तो ये अभी रिस्टोर हो रहा है हमारा जो बैकअप था सारे का सारा, वो बैकअप जब रिस्टोर होगा तो हमारा iCloud जो है वो बाईपास हो जाएगा, सिम बाईपास। आप कोशिश करें आपके पास जो बैकअप होते हैं उनको आप अपने डिवाइसेस के सीरियल नंबर पे या I M E number के ऊपर जो है वो एक फ़ोल्डर बना के उसमें सेव करते जाएं, ताकि कल को अगर आपकी डिवाइस रीसेट हो भी जाती है तो आप उसको उसी के साथ रिस्टोर करके अपनी डिवाइस का सिम बाईपास कर सकें। तो ये मेरा डन हो चुका है। तो इसके बाद हम सेटअप करेंगे तो डिवाइस ऑन हो जाएगी और सिम भी हंड्रेड परसेंट वर्किंग पे हो गई। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।